हाय दोस्तों, मेरा नाम है Hridhaan और मैं आज आप सभी का स्वागत करता हूं learnex अकेडमी पर। आज का लेसन बहुत इंटरेस्टिंग है क्योंकि आज के लेसन में हम बात करेंगे कि ऐसी कौन सी कॉमन मिस्टेक्स हैं जो लोग अपनी डेली कॉन्वर्सेशन के दौरान इंग्लिश में करते हैं और हम कैसे उन मिस्टेक्स को अवॉइड भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेसन की। आज हम सीखेंगे super super common English mistakes that you can avoid easily, most importantly. देखते हैं हमारा पहला सेंटेंस। हमारा आज का पहला सेंटेंस है how do we call it. बहुत बार लोग हिंदी से अंग्रेजी में जब ट्रांसलेट करते हैं तो उन्हें लगता है वो बोलते हैं how do we call it, इसे कैसे पुकारा जाए। लेकिन अंग्रेजी में हम हाउ, क्वेश्चन वर्ड हाउ को यूज नहीं करते। अंग्रेजी में हम बोलते हैं what do we call it. For example, आप किसी चीज़ का नाम जानना चाहते हैं तो उसका नाम जानने के लिए हम नहीं कहते इसे कैसे बुलाते हैं, हम बोलते हैं ये क्या है। So it is what do we call it. अगला सेंटेंस देखते हैं, how are you this week. For example, आप पूछना चाह रहे हैं अपने दोस्त से कि आप कैसे हैं। सो, इस हफ्ते, इसकी जगह आपको पूछना चाहिए how have you been this week, क्योंकि हफ्ता पूरा हो चुका है। जब हफ्ता पूरा हो जाता है जो टेंस उसमें लगता है वो है have you been. Perfect continuous tense लगता है। हम उसमें how are you this week नहीं बोलते, ये एब्सोल्युटली रॉन्ग होगा। बढ़ते हैं हमारे अगले सेंटेंस की ओर। Today I cut my hair. ये बहुत ही फनी सेंटेंस है। लेसन प्रिपेयर ही हुआ था, मैंने सोचा इसे तो ज़रूर डालते हैं क्योंकि बहुत कॉमन मिस्टेक है। आप मुझे एक चीज़ बताएं, क्या हम बोलते हैं कि मैं अपने खुद के बाल काटूंगा या फिर हम बोलते हैं बाल कटवाऊंगा सैलॉन जाकर? ऑफ कोर्स दूसरा वाला कि मैं सैलॉन जाकर बाल कटवाऊंगा। हम नहीं बोलते I will cut my own hair, right? इसका राइट वर्जन होगा I will have my hair cut. ये पैसिव सेंटेंस हुआ, फ्यूचर पैसिव हुआ, जिसमें हम कह रहे हैं कि कोई और मेरे बाल काटेंगे, उनसे कटवाऊंगा, not I will cut my hair. Next sentence is, इस स्लाइड का आखिरी सेंटेंस है, हाउ वाज योर स्लीपिंग। आप पूछना चाह रहे हैं बेसिकली कि आप, आ, आप, आप, कि आपकी रात कैसी गई, कि आप अच्छे से सोए नहीं सोए एटसेट्रा। इसका सही वर्जन होगा did you have a good sleep, not how was your sleeping. वो चेंज हो जाता है did you have a good sleep. बढ़ते हैं हमारी अगली लिस्ट की ओर। हमारी अगली लिस्ट है You can try it more. Basically आप कहना चाहते हैं कि आप और ट्राई दे सकते हैं इस पर्टिकुलर चीज़ को जो आप कर रहे हैं। उसका बेटर वर्जन होगा you can try a few times. So more की जगह हम कहेंगे few more, few times. That means कुछ और बार। अगेन मुझे नहीं बोलना चाहिए कुछ और बार क्योंकि डायरेक्ट ट्रांसलेशन नहीं होता। अंग्रेजी में इसे कहेंगे few times, not more. The next sentence is I will go out after the dinner. मैं डिनर के बाहर बाहर बाद बाहर जाऊंगा। उसकी अंग्रेजी बेटर अंग्रेजी होती है I will go out after dinner. यहाँ पर द यूज क्यों नहीं हो रहा आर्टिकल? बिकॉज द एक स्पेशल चीज़ के लिए हो, यूज होता है। लेकिन अगर आप सिंपल एक डिनर की डिनर के बारे में बात कर रहे हैं जो आप रोज़ करते हैं, द हमेशा यूज होता है बहुत स्पेशल चीज़ों के साथ। सो यहाँ पर वो स्पेशल नहीं है। सो सिंपली हम बोलेंगे I will go out after dinner. So never the with it. देखते हैं हमारा अगला sentence, you like ice cream isn't it. दोस्तों ये प्रॉब्लम रही क्वेश्चन टैग्स की। नाउ जिन लोगों ने let's talk academy online courses join करे थे उन्हें पता है, और ऐसे बहुत से लोग रहे हैं, उन्हें पता है कि एक लेसन की थीम रही थी जिसमें Hridhaan ने पढ़ाया था question tags. Now question tags एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे इंग्लिश कॉन्वर्सेशन का। ये सेंटेंस गलत है, इसका बेटर सेंटेंस होगा you like ice cream don't you. Isn't की जगह हमने डोंट इसलिए यूज करा क्योंकि ये एक इंग्लिश लैंग्वेज में एक्सेप्शन है। जब भी हम लाइक यूज करते हैं सेंटेंस में, उसके साथ जो वर्ब जाती है जाती है वो है डू या फिर डोंट। अगर सेंटेंस पॉजिटिव है तो क्वेश्चन टैग नेगेटिव होगा, इसलिए हम इसे डोंट करेंगे। ये पहली बात। दूसरी बात, सब्जेक्ट प्रोनाउन जो जाता है वो जाता है डिट्टो कॉपी हमारे प्रीवियस सेंटेंस से। यहाँ पर सब्जेक्ट प्रोनाउन ही इट है क्योंकि, एंड वो गलत है क्योंकि सब्जेक्ट रहा यू, तो यू को ही आपको कॉपी पेस्ट करना होगा। It is not, for example, it is not you like coffee, isn't it? You like coffee, don't you, like that. मैं उम्मीद करता हूं आपको ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। बढ़ते हैं हमारी अगली एवरीडे कॉन्वर्सेशन मिस्टेक की ओर। How much is the time? आप मुझे एक चीज़ बताएं, क्या आप टाइम का भाव पूछ सकते हैं कि ये दस रुपये किलो है या फिर ये बीस रुपये का है? आ, ऐसा नहीं हो, हो सकता, राइट? इसका बेटर वर्जन होगा व्हाट्स द टाइम। आप सिंपली पूछ रहे हैं कि कितना टाइम हुआ है, तो इसमें हम कहेंगे व्हाट्स द टाइम। ओकी डोकी, समझ में आया? आगे बढ़े। ऑल राइट, बढ़ते हैं हमारी अगले लिस्ट की ओर। I have a good news. Now news एक अनकाउंटेबल नाउन है, उसके साथ कभी भी आर्टिकल यूज नहीं करते।
So इसका बेटर वर्जन होगा I have good news. बहुत कॉमन मिस्टेक है, इसे अच्छे से समझ लीजिए, स्टार पुट कर रहा हूं। Alright, next mistake, I know him good. आप बेसिकली बताना चाहते हैं कि आप उन्हें अच्छे से जानते हैं। I know him good direct translation हुई Hindi और की अंग्रेजी से। इसकी जगह बेटर वर्जन होगा I know him well, मैं उन्हें अच्छे से जानता हूं। बेटर वर्जन होगा वेल। नेक्स्ट प्रॉब्लम हुई it's a high pay job. आप सैलरी बता रहे हैं कि बहुत अच्छी सैलरी मिलती है इस नौकरी में। हाई पे जॉब ना बोलकर हम बोलेंगे it's a high paying job. इस नौकरी में बहुत पैसे मिलते हैं, not high pay, I N G verb use करेंगे, high paying job. Who cooked this salad? इसका बेटर करेक्ट वर्जन होगा who made this salad. Salad को पकाया नहीं जाता, सैलड को बनाया जाता है। सो, उसके लिए हम नहीं बोलेंगे कुक्ड, उसके लिए हम बोलेंगे made. Who made this salad. Okie dokie, आगे बढ़े। ऑल राइट, हमारा अगला सेंटेंस है I can not read and write. इसका बेटर वर्जन होगा I can not read और राइट। आप बेसिकली कहना चाह रहे हैं ना ही मैं पढ़ सकता हूं या लिख सकता हूं, ना ही मैं पढ़ सकता हूं और लिख सकता हूं नहीं बोलेंगे। बेटर कंजंक्शन होगा और। हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है are you a seller John. <laughs> इसका बेटर वर्जन, करेक्ट वर्जन है are you a salesman John. Basically जो कोई चीज बेचता है उस इंसान को हम सेलर नहीं बोलते, हम बोलते हैं सेल्समैन। क्या बोलते हैं? Salesman. The next sentence is would you like to drink. मुझे कोई परेशानी नहीं दिख रही इस सेंटेंस में, लेकिन एक है और वो है would you like something to drink. जब भी आप किसी से कुछ चीज़ पी, पीने के बारे में बात करते हैं तो आप हमेशा यूज़ करते हैं समथिंग विद इट। क्या आप कुछ पीने में पसंद करेंगे? डायरेक्ट ट्रांसलेशन नहीं है, लेकिन तब भी आपको ईजिली बताने के लिए would you like something to drink, not would you like to drink. And हमारा आखिरी सेंटेंस हुआ I forget my phone in the house. मैं अपने घर में फ़ोन भूल गया, जो भी इसकी Hindi हुई। करेक्ट वर्जन है इसका I left my phone in the house. अंग्रेजी में भूलने को फॉरगेट नहीं कहेंगे, डायरेक्ट ट्रांसलेशन में इस कॉन्सेप्ट में हम कहेंगे मैं घर छोड़ आया, I left my phone in the house. हमारा नेक्स्ट सेंटेंस हुआ this is the way I made it. इसका राइट वर्जन है this is how I made it. The way I, the way I made it changes to this is how I made it. आगे से ध्यान रखें। अगली मिस्टेक है I get my salary twice a month. Now salary एक ऐसा वर्ड है जो आपको महीने में एक बार ही मिलती है। इसका मतलब होता है एक बार किसी को पे करना महीने में, महीने में एक बार। अगर आपको दो बार कोई चीज़ मिलती है तो उसे हम कहेंगे I get paid twice a month, right? Salary को एक ही बार यूज़ करा जाता है, लेकिन अगर उससे ज़्यादा पैसे आते हैं तो हम बोलते हैं I get paid twice a month. Alright, next mistake है she is wearing blue jeans pants. Blue jeans pants, jeans भी बोल रहे हैं, पैंट्स भी बोल रहे हैं, कहना क्या चाहते हैं? Changes, changes to she is wearing blue jeans. Simple, she is wearing blue jeans. यहाँ पर एक चीज़ जो चेंज हुई है वो है शी, इसका कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म मैंने लिख दिया है, ज़्यादा कंफ्यूज होने की बात नहीं है। जीन्स और पैंट्स तो एक ही बात हुई ना, बॉटम्स हुए तो आप एक ही चीज़ बोलिए, या तो जीन्स बोलिए या फिर पैंट्स बोलिए। She is wearing blue jeans. Next mistake is be careful or you will have a cold. Have a cold? Be careful or you will catch cold. जुकाम हो जाएगा। लोगों को लगता है बोलेंगे you will have a cold. You will have a cold नहीं बोलेंगे दोस्तों, हम बोलेंगे you will catch cold. Collocation use करते हैं अंग्रेजी में, और जुकाम के साथ जो कॉलोकेशन जाती है उसे कहा जाता है catch a cold, not have a cold, catch a cold. तो ये थी आज की Mistakes जो लोग अक्सर करते हैं जब भी वो अंग्रेजी में बात करते हैं। डिपेंड नहीं करता उनका लेवल चाहे बिगनर हो या फिर उनका लेवल एडवांस्ड हो। अगर आपने इन Mistakes में से कोई सी भी मिस्टेक करी है और अभी तक मेरे साथ वीडियो में जुड़े रहे हैं तो एक लाइक तो बनता है ज़रूर, राइट? अपनी इंग्लिश को सुधारते रहें। Hridhaan ऐसे ही आपके लिए बहुत से लेसन्स लेकर आता रहेगा। तब तक के लिए take care, God bless and.